अभी इसी कोर्पर्ट के जैसा एक और बहुत अच्छा उशद है जो अपने स्वेंपाथ घर के बिल्कुल नस्दीक हो सकता है जेंदे का फूल जेंदा मराटी में क्या कहते हैं जेंडू यस जेंडू जेंडू का फूल जेंदे का फूल अंग्रेजी में हम सब उसे मेरी गोल कहते हैं ये दुनिया की सर्वोत्तम उशदियों में जिना जाता है बहुत अच्छे उशद है इस जेंडू के फूल का इतना ताकत है आपको याद है कई बार हमारे भारत देश के सैनिक जब सीमा पर लड़ते हैं युद लड़ते हैं अभी थोड़े समय पहले आपको शायद याद होगा कारगिल युद्ध हुआ उस कारगिल युद्ध में भारत के 680 सैनिकों को तो भीरगती प्राफ्ट हुए और बाकी कुछ 1200-1300 सैनिक थे जो घायल हुए किसी को बोली लगी किसी को बॉप लगा और सब को घाव भेंकर हो गए आप किसी भी military hospital में जाएं तो आपकी आँखों से देखेंगे कि जिन सैनिकों को भेंकर चोट लगती है घाव होता है, गूली लगती है दम लग जाता है उन सब को यही दिया जाता है जेंडू के फूल का रस जेंडू के फूल की चट्मी जेंडू के फूल की चट्मी अगर बनाके उसको लेपन किया जाए तो बड़े से बड़ा घाव भर जाता है और यह रस पीने को दिया जाए और जल्दी भर जाता है तो जब कारगिल युद्ध के समय अपने सेनिकों को जिनको घायल होने की सूचनाई की सब को हस्पितल के अंदर यही उपियोग में लाया गया और बहुत अच्छी परिणा में इस जेंडू के फूल को हमेशा धर में बना के रख दिया किसी भी तरह की चोट में अधूद काम करता है यह सबसे बड़ा एंटी सेप्टिक सबसे बड़ा दुनिया का इससे अच्छा एंटी सेप्टिक पुरी दुनिया में नहीं और अगर जेंडू के फूल की चट्नी बनाएं और इसमें थोड़ा खोरपड का रस मिलाएं तो बिलकुल सोने में सुहावी जैसा काम करत दीजे मैंने इसका उप्योग किया है कोडियों पर आप जानते कुछ लोग कोडियों जाते हैं शरीर का अंग उनका गलना शुरू कर देता उनके शरीर के गले हुए अंगों पर जब मैंने यह लगा दिया तो उसी के बाद उनका गलना बंद हो गया शरीर तो आप इसको घर में लगाते रखे जेंडू के फूल का सबसे अच्छा उप्योग है शरीर के बाहर के अंग में कहीं भी चोट लगे किसी भी तरह से गोली लग गई हो बंब लग गया हो एक्सिगेंट की चोट हो जल्दी से उसको भरना हो दील करना हो तो यह बहुत अच सब्सक्राइब जरूर करके जाएं